पिपरिया माल गाओं में जून माह 2023 को छे मजदूर कचरागर एवं क्लीजफिट निर्मार कारे में काम किया है जिसमें दो मिस्त्री, चार महिला, दो-दो सप्ताह काम किये हैं जिसका मजदूरी भुक्तान 29,200 रुपे हो रहा है ग्राम पंचात सचिव से मजदूर लोग तीन-चार बार भुक्तान के संबंध में बातचीत भी किये हैं लेकिन सचिव द्वारा ध्यान नहीं दिया जा रहा है आईए जानते हैं समुदाय से समस्या के बारे में क्या समस्या है दीदी आपको? हमको यह लीज़ फिट वाले और कचड़ा घर बनाए हैं तो हमको एक महिना से हो गए पैसा नहीं मिल रहा है कितने लोग काम किये थे? चार बाई थे और दो मिस्त्री थे एक महिना से हो गए अभी तक पैसा नहीं लग रहे हैं हम यह चाहते हैं कि हमें वो पैसा मिल जाते तो आज कुछ ही काम में आ जाते जैसे रोपा लगाना बच्चों की पढ़ाई लगता कपड़ा हर चीज में काम आ सकता लेकिन मिल नहीं रहे हैं एक महिना से हो गया आपको क्या परिशानी आ रही है बताईए यह परिशानी आ रहा है मैंनम यह कम से कम एक महना हो गया काम किये लेक फिट वाले और कचड़ा घर वाले इनके पैसा कम से कम एक महना हो गया ना पैसा मजदूरों को मिल रहा है ना मिस्तिरियों को मिल रहा है दो मिस्तिरी काम किये हैं और चार रेजा काम किये हैं अभी 24 दिन का भुक्तान बाकी है मैं कई बार फॉन लगाएं मैं आज तक अभी न चूना पोत रहा है न तो इनका भी धक्कन भी बनना बाकी है फिर भी अभी कुछ ध्यान नहीं दे रहा है हम यहीं चाहते हैं आपसे कि इनका काम जल्दी करवाएं और साथ में प्रेमेंट भी इनका भुक्तान करवाएं समुदाय के लोग फोन पर मुझे समस्या बताया और फिर मैं फिपरियमाल गाओं गई और जो लोग काम किये हैं उनसे मिली तो उन्होंने मुझे वीडियो बनाने के लिए कहा है मैं छेतरी जनपत सदस्च और एक समुदायक समवादत्ता होने के नाते मैंने ग्राम पंचैत कारयाले में जाकर सचिव से बात किया जिसमें सचिव दोारा बोला गया कि एक सपताह के अंदर भुकतान करवा दुगी लेकिन भुकतान अभी तक नहीं हुआ है जिसमें मैंने 24 जुलाई 2023 को सहप्रा जनपत पंचैत की समान सभा बैठक में मुख कारपालन अधिकारी को समस्या बताई कि मजदूरों के समय पर भुकतान नहीं होने से बच्चों की पढ़ाई एवं खेती प्रभावित हो रही है जिसमें मुख कारपालन अधिकारी द्वारा आश्वासन मिला है कि इस अतिसीगर पिपरिया पंचैत का विजिट करेंगे और शमश्या समाधान करवाएंगे झाल